नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिरपरिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, सफ़ेद बालों को आधे घंटे में हमेशा के लिए जड़ से काला कर देगा ये नुस्खा। आइए इसी के बारे में आज हम सभी जानते हैं। चाहे लड़की हो या लड़का, हर किसी को अपने बाल बेहद पसंद होते हैं और अगर वही बाल सफ़ेद हो जाएँ तो मनुष्य एकदम परेशान हो जाता है और अपने बालों को काला करने के लिए कई सारे केमिकल प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करने लगता है, जिससे बालों को काफ़ी नुकसान होता है। इसीलिए आज मैं आपको कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे बताऊंगा जिसके इस्तेमाल से आप अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकते हैं। थोड़ा वक्त लगता है होममेड रेमेडीज़ के प्रयोग से, लेकिन आपके बाल नेचुरली ब्लैक हो जाएंगे। बढ़ते पोल्यूशन, बढ़ती हुई टेंशन और भोजन में ज़रूरी मिनरल्स की कमी के कारण आजकल असमय ही बाल सफ़ेद हो रहे हैं। असमय हुए सफ़ेद बालों को काला करने के लिए ये नुस्खे रामबाण सिद्ध हो सकते हैं। जैसे कि आप जानते हैं, बालों का सफ़ेद होना जेनेटिक होता है और उम्र के साथ-साथ हमारे बाल पकने लगते हैं, लेकिन आजकल यह समस्या कम उम्र में ही होने लग जाती है। बालों को डाई करने से भी बाल जल्दी सफ़ेद होने लगते हैं। अतः बालों को काला करने के लिए हमेशा प्राकृतिक नुस्खों का ही इस्तेमाल करना चाहिए ताकि आपको कोई अन्य समस्या ना हो। आज हम आपको बताएंगे सफ़ेद बालों को इतना काला बनाएगा यह घरेलू नुस्खा कि आप खुद देख करके चकित रह जाएंगे। कड़ी पत्ता तो हम सबके घर में होता ही है, लेकिन आप ये नहीं जानते होंगे कि कड़ी पत्ते को आप खाने के अलावा अपने बालों के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कड़ी पत्ता बालों को काला करने के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। जी हाँ, कड़ी पत्ता समय से पहले बालों का सफ़ेद होने की समस्या को रोकता है, उन्हें जड़ से मजबूत बनाता है। और कड़ी पत्ते का इस्तेमाल कैसे करना है, अब आइए हम सभी इस बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले तो बनाने की विधि और प्रयोग करने का तरीका जानते हैं। सबसे पहले 100 ग्राम कड़ी पत्ते लें और उसे साफ पानी से धो लें, फिर इसे मिक्सर में पीस लें। इसके बाद 50 ग्राम नारियल के तेल में कड़ी पत्ते के पाउडर को मिला लें और दोनों को अच्छे से उबाल लें। उबालने के बाद तेल को ठंडा होने के लिए रख दीजिए और ठंडा होने के बाद तेल को छान कर किसी छोटी बोतल में भर लें। रोज़ इस तेल को अपने बालों में ज़रूर लगाएं और इस तेल को अपने बालों की जड़ों में लगाकर लगभग 15 से 30 मिनट तक मसाज करें। ऐसा करने से लगभग एक हफ्ते में ही आपके बाल सफ़ेद जो हो चुके हैं वो जड़ से काले होने लगेंगे और एक महीने में बाल लंबे, घने एवं जोड़ों से यानी कि जड़ से मजबूत होंगे।
यह प्रयोग इतना प्रभावकारी है कि झड़ते बालों को कुछ ही दिनों में रोक देता है। अगर आपको रूसी है तो इस तेल में दो से तीन कपूर की गोलियाँ डाल लीजिए, जिससे आपकी रूसी की समस्या ख़त्म हो जाएगी। जी हाँ, सफ़ेद बाल काले करने के लिए आंवले के तेरह रामबाण घरेलू उपाय अब जान लीजिए। आंवले के छोटे छोटे टुकड़े करके इन्हें छाया में सुखाइए। इन्हें नारियल के तेल में तब तक उबालिए जब तक कि आंवले काले और कठोर न हो जाएँ। यह तेल बालों की सफ़ेदी को रोकने के लिए बेहद ही उपयोगी होते हैं। इस तेल से बस बालों की मालिश करनी होती है। एक बड़ा चम्मच आंवले का रस, एक चम्मच बादाम का तेल या कुछ बूंदे नींबू के रस की मिला करके हर रात बालों में अच्छी तरह मालिश करें। यह बालों की सफ़ेदी को रोकने का अच्छा उपचार है। 100 ग्राम सूखे आंवले को लोहे के बर्तन में चार दिन तक भिगोइए, फिर इसे पीस करके गाढ़ा पेस्ट बनाइए। ब्रश से भली भांति बालों में लगाइए। दो घंटे बाद सिर को धो लीजिए। कुछ दिनों में बाल काले होने शुरू हो जाएँगे। ये बेहद ही उपयोगी प्रयोग है। असमय हुए सफ़ेद बालों के उपचार के लिए लोहे के बर्तन में रात भर आंवले का चूर्ण भिगोई करके रखिए। सुबह उसमें बकरी का दूध और नींबू का रस मिला करके नियमित रूप से बालों पर लगाइए, फिर चमत्कार देखिए। आंवले को चुकंदर के रस में पीसकर सिर में लगाने से बाल झड़ने बंद हो जाते हैं, गहरे काले होने लगते हैं बाल। दो महीने तक यह प्रयोग आपको करना होता है। एक किलो आंवले का रस, एक किलो देसी घी, 250 ग्राम मुलहठी, इन तीनों को हल्की आंच पर पकाना होता है। जब पानी सूख जाए और तेल बच जाए तो उसे छान करके बोतल में भर लें। इसे खिजाब की तरह लगाएँ, कुछ ही दिनों में सारे बाल काले हो जाएँगे। आंवले के चूर्ण का लेप बनाएँ, उसे रोजाना सुबह सिर के बालों में अच्छी तरह लगा लें। साबुन का प्रयोग न करें, इस प्रयोग से सफ़ेद बाल काले हो जाएँगे। जी हाँ, बालों के सफ़ेद होने और चेहरे की रौनक नष्ट हो जाने पर एक चम्मच आंवले के चूर्ण को दो घूंट पानी के साथ सोते समय प्रयोग करें। इससे पूर्ण लाभ होता है और साथ ही आवाज़ मधुर और शुद्ध होती है। सूखे आंवले के चूर्ण को पानी के साथ मिला करके सिर पर लगाने के बाद बाल को अच्छी तरह धोने से सफ़ेद बाल गिरना बंद हो जाता है। सप्ताह में दो बार नहाने से पहले इसका प्रयोग करें। अपनी आवश्यकता के अनुसार करीब तीन महीने तक इस प्रयोग को आप अपना सकते हैं, आपको अवश्य लाभ होगा। 25 ग्राम सूखे आंवले को यवकूट यानी कि मोटा मोटा कूट करके उसके टुकड़े को 250 मिलीलीटर पानी में रात को भिगो दें। सुबह फूले आंवले को कड़े हाथ से मसल करके सारा जल पतले स्वच्छ कपड़े से छान लें।
इस छाने हुए पानी को बालों की जड़ों में हल्के हल्के अच्छी तरह से लगाएं और 10 से 20 मिनट बाद बालों की जड़ को अच्छी तरह से धो लें। रूखे बालों को एक बार और चिकने बालों को सप्ताह में दो बार धोना चाहिए। आवश्यकता हो तो और भी धोया जा सकता है। जिस दिन बाल धोने हों उसके एक दिन पहले रात में आंवले के तेल का अच्छी तरह से बालों पर मालिश अवश्य करना चाहिए ताकि आपको पूर्ण लाभ मिल सके। सूखे आंवले 30 ग्राम, बहेड़ा 10 ग्राम, आम की गुठली की गिरी 50 ग्राम और लौह चूर्ण 10 ग्राम रात भर कढ़ाई में भिगो करके रखें। बालों पर इसका रोजाना लेप करने से छोटी आयु में सफ़ेद हुए बाल कुछ ही दिनों में काले पड़ जाते हैं। जी हाँ, काले होने लग जाते हैं। आंवले, रीठा, शिकाकाई तीनों का काढ़ा बना करके सिर धोने से बाल मुलायम, घने और लंबे होते हैं। आंवले और आम की गुठली की मज्जा को साथ में पीस करके सिर में लगाने से बाल मजबूत होते हैं और काले भी होते हैं। जी हाँ दोस्तों, बालों की देखरेख से रिलेटेड आज का हमारा ये एपिसोड था आप सभी के लिए। आप सभी को कैसा लगा ज़रूर बताएं कमेंट करके, और हम चाहते हैं कि आप सभी को हमारे चैनल्स के माध्यम से कम से कम होममेड रेमेडीज़ के बारे में पूर्ण जानकारी मिल जाए ताकि आप लंबे समय तक स्वस्थ रह सकें, डॉक्टर से दूर रहें। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद।